अमिता बच्चन के तब्यद बिगडी एंजियो प्लास्टी हुई अस्पताल में भरती बॉली वूड के शहनसा अमिता बच्चन से जूड़ी खबर आ रही है दरसल बिगडी की तब्यद खरा बताई जा रही है और उन्हें मुंबई के कोकिला बेन अस्पताल में भरती करवाया गया है बताया जा रहा है कि अमिता बच्चन के एंजियो प्लास्टी की गई है खबरों के मुताबिक बिगडी को कड़ी सुरक्षा के बीच आज तड़ के अस्पताल में भरती करवाया गया था उन्होंने दोपहर में एक्सपर पोस्ट किया और लिखा है कि हमेशा ग्रैटिट्यूट माना जाता रहा है सरजरी के बाद अमिता बच्चन ने अपने सोश हट लगा रहता है वहीं अमिताब बच्चन भी हर संडे को अपने घर जलसा के बाहर फैंस से मुलाकात भी करते हैं बीती दिनों मिताब बच्चन ने अपने एक्स अकाउंट पर फैंस से मुलाकात की थी ये तस्वीर शेयर की थी इसके साथ ही बिगबी ने लिखा था हमब बियोंड तो इस बीच मुंबई से खबर आ रही है मिताब बच्चन के तब्यद खराब हो गई है उन्हें अस्पताल में भरती करवाया गया है बिग बी आज सुभा एंजियो प्लास्टिक की गई है अच्छी से अच्छी सर्विस प्रवाइड की जाएगी आपको मिलेगी बेस्ट फ्लाइट बेस्ट होटेल्स वो भी बिलकुल मक्का और मदीना के करीब खाने में रहेगी बुफे सर्फेस तो फिर दिये गए नमबर पर कॉल करें और अभी उम्रा की सीट बुक करें इस न अच्छी सब्सक्राइड के लिए इस नंबर पर बुक करें आप बुक कर सकते हैं अमिता बच्चन के तब्यद बिगडी एंजियो प्लास्टी हुई अस्पताल में भरती बॉली वूड के शहनसा अमिता बच्चन से जूड़ी खबर आ रही है दरसल बिगडी की तब्यद खरा बताई जा रही है और उन्हें मुंबई के कोकिला बेन अस्पताल में भरती करवाया गया है बताया जा रहा है कि अमिताब बच्चन के एंजियो प्लास्टी की गई है खबरों के मुताबिक बिगडी को कड़ी सुरक्षा के बीच आज तड़ के अस्पताल में भरती करवाया गया था उन्होंने दोपहर में एक्सपर पोच्ट किया और लिखा है कि हमेशा बताब रहते हैं बिगबी से मिलने के लिए उनके घर के बाहर फैंस का जमघट लगा रहता है वहीं अमिताब बच्चन भी हर संडे को अपने घर जलसा के बाहर फैंस से मुलाकात भी करते हैं बीते दिनों मिताब बच्चन ने अपने एक्स अकाउंट पर फैंस से मुलाका ये तस्वीर शेयर की थी इसके साथ ही बिगबी ने लिखा था हमबर्ड बियोंड तो इस बीच मुंबई से खबर आ रही है मिताब बचन के तवियत खराब हो गई है उन्हें अस्पताल में भरती करवाया गया है बिगबी आज सुभा एंजियो प्लास्टिक की गई है